चाल, तबीयत तबीयत एकदम बढ़िया चल रहा है कि नहीं चल रहा है? हाफ ईयरली एग्जाम्स भी आने वाले होंगे I think, है ना? और हाफ ईयरली क्या, हाफ ईयरली तो I think होने ही स्टार्ट ही होने वाले होंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है। और <clears throat> उसके अकॉर्डिंग सिलेबस वगैरह भी आप लोग का सबका स्कूल्स में उतना उतना हो गया होगा। हम भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम जल्द से जल्द आठवें चैप्टर पे पहुँच चुके हैं। सिलेबस अपना बहुत टाइम से चल रहा है, नो डाउट, ठीक है। और बहुत जल्दी हम कुछ चैप्टर्स ऐसे जो थोड़े से टाइम टेकन है, लेकिन हम उसको जल्द से जल्द कंप्लीट करके आगे बढ़ेंगे। तो फिर जल्दी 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 फटाफट से क्लास में जुड़ जाइए। और आज की क्लास में हम पढ़ेंगे आपका क्वाड्रिलेटरल का बेटा लेक्चर नंबर थ्री। सबसे मजेदार बात है कि आज हम बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। रीजन कि प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम में जो एक्सरसाइज 8.1 है, है ना, इस चैप्टर की एक्सरसाइज 8.1 कि वो क्वेश्चन जो कि मोस्ट रिपीटेड होते हैं आपके एग्जाम्स में, उनको हम आज डिस्कस करेंगे। उसके बाद मिड पॉइंट थ्योरम, जो कि हम बोल सकते हैं कि पूरी नाइन्थ क्लास में सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम में से एक है भाई, है ना। और इसका इस्तेमाल भर भर कर क्लास टेंथ में भी होता है। तो ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो हम आज डिस्कस करेंगे, इसके क्वेश्चंस भी करेंगे। तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, तो जितने भी बच्चे हैं ज्यादा बातचीत मत करना, बातचीत करना किसी दिन अपन लाइव आने वाले हैं बड़ी जल्दी। अगर तुम लोग कहो तो मैंने प्लान किया है कि मंडे को अपन लाइव करते हैं, तो जो बच्चे रिकॉर्डेड क्लास देखते हैं, ठीक है, तो मोस्ट प्रोबेबली मतलब कि मेजर चांसेस है कि मंडे को मैं आप लोग का जो नेक्स्ट पढ़ाऊँगा वो लाइव आऊँगा पढ़ाने आपको, ठीक है, ताकि इतने समय से अपन लाइव मिल नहीं पाए, बातचीत नहीं कर पाए, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आप लोग की भी रहती हैं कि ये सब दिक्कत है वो दिक्कत है, तो उस लाइव सेशन में आप आ करके अपने जो भी प्रॉब्लम है पूछ सकते हैं। बाकी जो हम पढ़ रहे थे उसको मैं आगे पर कंटिन्यू भी पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो जरूर से आना बेटा, है ना। और नोटिफिकेशन भी भिजवा देंगे, अगर लाइव होगा तो पक्का पक्का नोटिफिकेशन भिजवा देंगे, नहीं तो रिकॉर्डेड जो क्लास आपकी आती है वो तो आएगी ही आएगी, ठीक है। क्लास तो मिस नहीं होगी, लेकिन अगर लाइव होगा तो आपको बता देंगे। चलिए तो रेडी है बच्चे सभी लोग, स्टार्ट करें, आ जाओ भाई। सबसे पहले बेटा प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम अपन ने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था, है ना, और उस पर बेस्ड एक अपन ने क्विज भी रखा था, क्विज भी किया था, याद है, जिसमें हमने सारे के सारे क्वेश्चंस सभी प्रॉपर्टीज पर बेस्ड डिस्कस किए थे। तो एक बार फटाफट से प्रॉपर्टीज का क्विक रिवीजन लेते हैं कि जो डायगोनल्स होते हैं वो क्वाड्रिलेटरल के, वो क्या करते हैं, किसी भी पैरेललोग्राम को, किसी भी पैरेललोग्राम के डायगोनल उसको दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड कर देते हैं। किसमें डिवाइड कर देते हैं? दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड कर देते हैं। तो अगर हमारे पास एबीसीडी आपका एक पैरेललोग्राम है, तो इसका डायगोनल अगर हम एसी ड्रॉ करें तो एसी डायगोनल इसको दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड कर देता है। दूसरी इंपॉर्टेंट थ्योरम कि अगर अपोजिट साइड्स हमारी बराबर होती हैं। किसी भी पैरेललोग्राम की जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो बराबर होती हैं। मतलब कि अपोजिट साइड का मतलब ये वाली साइड इसके बराबर और ये वाली साइड इसके बराबर, ठीक है। तो पैरेललोग्राम की बेटा अपोजिट साइड हमारी इक्वल होती है। उसके बाद if each pair of opposite sides of quadrilateral is equal, अगर हम ऐसे बोल दिया जाए कि आपके पास एक जनरल क्वाड्रिलेटरल गिवन है और उसके अपोजिट साइड के पेयर बराबर हैं, तो वो क्वाड्रिलेटरल कोई और नहीं पैरेललोग्राम होगा, है ना। कि मतलब क्वेश्चन आ जाता है कि भैया prove that this quadrilateral is a parallelogram. तो भाई उसकी इंपॉर्टेंट कंडीशन कि अगर हम उस क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट साइड्स को बराबर शो कर दें तो हम बोल सकते हैं कि वो आपका एक पैरेललोग्राम होगा। उसके बाद किसी भी पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स जो होते हैं बेटा वो बराबर होते हैं, समझ रहे हो, अपोजिट वाले एंगल्स बराबर होते हैं। और अगर किसी क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल्स बराबर हैं तो वो क्वाड्रिलेटरल आपका पैरेललोग्राम होता है, है ना। ये सब क्विक रिवाइज करवा रहा हूं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि सर ये सिर्फ थ्योरम आप ऐसे बोल बोल करके पढ़ा रहे हो, जो भी हमारे इक्का दुक्के बच्चे होते हैं ना, जो भैया पहला लेक्चर देखा नहीं, दूसरा लेक्चर देखा नहीं, सीधे शक्तिमान बन करके तीसरे लेक्चर में आए ऐसे घूमते हुए, सर ये क्या पढ़ा रहे हो आप, हमें तो आपका पढ़ाई कुछ समझ ही नहीं आ रहा। क्यों सर, ये तो आप सीधे बता दे रहे हो कि भैया ये होती है, हमें तो सर समझाओ, एग्जाम्पल दो। अरे भैया मच्छर कहां से आ गया, रुको छू, अरे हम्म चलो। तो भैया हमने लेक्चर नंबर वन में और टू में इस चीज को डिटेल्स में पढ़ा है, ठीक है। तो अगर आप एल वन और एल टू नहीं देखा है तो जा करके पहले देख करके आओ, उसके बाद बात करना कि एल थ्री समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। चलिए फिर then next है diagonals of parallelogram bisect each other. Parallelogram के जो डायगोनल्स होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, क्लियर है। और अगर किसी क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं तो वो क्वाड्रिलेटरल कोई और नहीं मेरे लाल, पीले हरे नीले गुलाबी बच्चों, वो क्वाड्रिलेटरल आपका पैरेललोग्राम होता है। क्या होता है? पैरेललोग्राम होता है। चलिए अच्छा, तो अब हम ये सवाल एक ऐसा सवाल है जिसको मैंने तुम्हें होमवर्क के तौर पे दिया था, और होमवर्क के तौर पर मैं क्या बोलूं, ऑलमोस्ट मैंने पूरा डिस्कस भी कर दिया था। आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपनी नोटबुक में इस क्वेश्चन को जो मैंने समझाया था, हिंट दिया था, वैसे सॉल्व भी किया है अलग से? किया है किसी ने कि बस सर ने बोल दिया, सर ने कर दिया, अरे ठीक है भाई कर लेंगे, क्या ही फर्क पड़ता है यार। एक बात बता, एक बात बताता हूं, ठीक है। <clears throat> कम से कम जो भी मैं तुम्हें क्लास में पढ़ाता हूं और जो बोलता हूं कि इसको होमवर्क में करना या जो हिंट दे के जाता हूं कि भैया इसको मैं हिंट दे रहा हूं, ये बड़े काम की बात है, इसको अप्लाई करना क्वेश्चन में, वो काम जरूर किया करो, एटलीस्ट कम से कम उतना काम जरूर कर लिया करो। अगर इतना भी नहीं करोगे तो भैया तुम्हारा भगवान ही मालिक है, है ना। मतलब भगवान भी फिर तुम्हें बचा नहीं सकता। फिर तुम बाद में यही बोलोगे सर हमें मैथ्स समझ में नहीं आती, फिर तुम बदनाम मैथ्स को कर देते हो, है ना, बदनाम मैथमेटिक्स को कर देते हो कि सर मैथ्स समझ में नहीं आती, सर टीचर बढ़िया नहीं पढ़ाते हैं, अक्षय सर बढ़िया नहीं पढ़ा रहे हैं, है ना। तो फिर वो गलत बात है, है ना। कम से कम जो मैं बोल के जाता हूं, जितना बताता हूं कि ऐसे करो वैसे करो, उतना तो मेरी बात फॉलो तो करो मेरे दोस्त, है ना। कोई भी हो, जब तक आप किसी चीज को सीख रहे हैं तो जो आपको सिखा रहा है आपकी उसकी बात को क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, है ना। ऑब्वियस सी बात है कि नहीं मानोगे तो कैसे काम चलेगा। बचपन में साइकिल चलाना सीखी थी, है कौन सिखा थे? पापा ने सिखाई थी कि बड़े भैया ने सिखाई थी, है ना। मतलब कि जिनके घर में बड़े भैया, उन्होंने बड़े भैया ने साइकिल चलाना सिखाई होगी, या पापा ने सिखाई होगी साइकिल चलाना, या कोई भी होगा फैमिली में कोई तो होगा जिसने साइकिल चलाना सिखाया हो, मान लो कोई भी स्पोर्ट है, तो भैया सीधे पकड़ा थोड़ी दिया था, लो चलाओ, है ना। उन्होंने आपको इंस्ट्रक्शन दिए कि जब साइकिल इधर गिरे तो हैंडल इधर करना, इधर गिरे तो हैंडल इधर करना। उन्होंने आपको इंस्ट्रक्शन दिए कि भैया ऐसे अगर तुम फॉलो करोगे तो तुम बिल्कुल नहीं गिरोगे। क्या होता था, शुरू शुरू में आप चलते चलते गिरते थे, बार बार नीचे लगता था, विश्वास ही नहीं होता था कि इन दो पहियों पर साइकिल चल भी सकती है। कितने बच्चों को ऐसा लगा था कि क्या पॉसिबल है कि दो पहियों पर साइकिल को बैलेंस किया जा सके, कितना डिफिकल्ट लग रहा था। लेकिन आज क्या आसमान की ऊंचाइयों में बहुत तेजी से तुम लोग साइकिल चला लेते हो, मतलब इतनी रफ्तार से चलाते हो कि भाई क्या ही बात करें। मतलब एक बार किसी चीज को सीख जाते हैं ना, समझ जाते हैं, फिर वो चीज अपने आप बिना एफर्ट के भी हमें समझ में आने लग जाती है, बिना किसी एफर्ट के, ठीक है। चलिए, तो ये सवाल था, मैं इसको दोबारा करवाऊंगा ताकि जिन बच्चों ने नहीं किया वो कर लें इस बार। चलिए, diagonal AC of a parallelogram ABCD bisect angle A, angle A को बाइसेक्ट करता है। तो सबसे पहले हमको क्वेश्चन में जो गिवन है वो ये है कि एबीसीडी बेटा आपका एक पैरेललोग्राम है। क्या है बेटा? ABCD is a parallelogram. क्या है बेटा? ABCD is a parallelogram, ये आपका एक पैरेललोग्राम है, ठीक है। और क्या गिवन है, जो इसका डायगोनल एसी है वो बाइसेक्ट करता है एंगल बीएसी को, है ना। हम लिख सकते हैं यहां पर कि एंगल डीएसी, या फिर ऐसे भी लिख सकता हूं कि angle हाँ जी, हाँ जी, angle D A C, angle D A C equal to angle B A C, ये दोनों एंगल आपके बराबर है, बी ए सी ये दोनों एंगल आपके बराबर है। क्लियर है बेटा? डी ए सी आपका बी ए सी के बराबर है। चलिए हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव करना है दो बातें जो यहां पर आपको वन बाई वन गिवन है कि it bisect angle C also and ABCD is a rhombus. ठीक है बेटा, चलिए तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, है ना। सबसे पहले वाले पार्ट अगर हम सॉल्यूशन करें, एक सिंपल सी बात समझना कि हमको यह बात पता है कि since ABCD is a parallelogram, ABCD is a parallelogram, है ना, parallelogram, and we know that, we know that, we know that diagonal of, of a parallelogram divides in two congruent triangle, divides it in a two congruent triangles, two congruent triangles, दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करती है, है ना। जो डायगोनल होता है पैरेललोग्राम का वो क्या करता है भैया, उसको दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड कर देता है, समझ गए। तो इस तरीके से जो एंगल आपका, जो, जो सॉरी, जो ट्रायंगल आपका ए बी सी होगा, नोट करना, जो ट्रायंगल आपका ए बी सी होगा वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल आपके सी ए, हाँ जी एक सेकेंड, सी डी ए के, पक्का सी डी ए, हाँ जी, ट्रायंगल आपके सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट होगा, है ना। ए बी सी ट्रायंगल आपका सी डी ए ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा, पक्की बात है, नोट कर लो। ए बी सी ट्रायंगल आपका सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट होगा, डन। अब देखना, जब दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो बाई सीपीसीटी हमें क्या पता है, हमें सीपीसीटी से क्या पता है बेटा कि एंगल आपका बीएसी, एंगल आपका बीएसी बराबर होगा एंगल आपके बीएसी डीसीए के बराबर होगा, एंगल डीसीए के बराबर होगा। क्लियर है? अब ये गिवन कंडीशन है, इसको फॉर एग्जांपल इक्वेशन नंबर वन बोल दो, ठीक है। यहां से क्या पता चला कि बीएसी एंगल मतलब कि ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर होगा, ठीक है, सीपीसीटी से ये वाला एंगल इसके बराबर, क्लियर है। एंड साथ ही साथ ये भी जानते हो कि जो एंगल आपका एसीबी होगा, एसीबी जो होगा, है ना, एसीबी जो होगा वो सीएडी के बराबर होगा, या सीएडी लिखूं या डीएसी लिखूं, एक ही बात है, डीएसी लिखूं, एक ही बात है, है ना। चलो, तो एसीबी आपका डीएसी के बराबर, मतलब कि ये वाला जो एंगल होगा वो इसके बराबर होगा। अब प्रैक्टिकली सोचना बेटा, प्रैक्टिकली सोचना कि ये दोनों एंगल आपस में बराबर है, है ना। यहां से हम क्या देख सकते हैं कि since from equation one, from one हमें पता है कि एंगल डीएसी बराबर है एंगल बीएसी के। और देखना डीएसी को मैं एसीबी लिख सकता हूं, इसको मैं एसीबी लिख सकता हूं, और बीएसी को, बीएसी को मैं डीसीए लिख सकता हूं, डीसीए लिख सकता हूं। तो मतलब क्या हो गया, डीएसी को एसीबी लिखा, बीएसी को डीसीए लिखा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला एंगल इसके बराबर हो गया। हेंस हम यहां से क्या लिख सकते हैं बेटा, हेंस हम यहां से लिख सकते हैं कि एसी जो है bisect angle C, AC bisect, bisect angle C also, angle C को भी बाइसेक्ट करेगा। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, दोबारा समझा दूंगा, ठीक है। रुक जाओ, रुक जाओ, अभी एक बार दोबारा बताता हूं, है ना। एक बार में समझ में नहीं आता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, दोबारा समझ लेते हैं, चलो, है ना। एक बार मैं दोबारा से एक्सप्लेन करता हूं, पहले इतना नोट कर सकते हो अगर तुम नोट कर रहे हो साथ में तो, ठीक है, साथ में नोट कर रहे हो तो एक बार नोट कर लो, फिर मैं दोबारा से समझा देता हूं, ठीक है। भागना नहीं है इस चैप्टर में, भागना नहीं है। ये चैप्टर ऐसा है जो मुझको भी ना, जब मैं पढ़ता था नाइन्थ क्लास में था, भाई साहब मेरे भी पसीने छूट जाते थे, है ना। और मैं, मेरे भी क्या, मैं कोई बहुत बड़ा तोप थोड़ी था, मैं भी एक नॉर्मल आपके जैसा ही एवरेज स्टूडेंट, मतलब ऑब्वियस सी बात है, मैं ये नहीं कह सकता मैं बहुत ज्यादा एकदम टॉपर, एकदम बहुत वैसा था, एवरेज स्टूडेंट था। मैं मेहनत करता था और मैं मेहनत करके क्लास में अपना फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में अपनी रैंक पोजीशन सिक्योर कर लेता था, मतलब इतनी मेहनत मैं कर लेता था, ठीक है। अब टॉपर दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं टॉपर ऐसे कि भैया वो पढ़ते नहीं है ज्यादा, वो पढ़ते बहुत कम है, लेकिन उसके बावजूद उनके मार्क्स, उनकी रैंक बड़ी अच्छी आती है। आपके स्कूल में आपके आसपास में कोई है आपका दोस्त कि भैया आपको वो पढ़ता नहीं दिखता, आप देखते हो कि आपसे ज्यादा खेलता है, आपसे ज्यादा मस्ती करता है, आपसे ज्यादा वो चिल रहता है पढ़ाई को लेकर के, और नंबर उसके आपसे भी ज्यादा आते हैं, और तुम जुटे पड़े हो। <laughs> होता है ऐसा, मेरे साथ भी होता था, मेरे साथ भी होता, मतलब मैं भी जुटा पड़ा रहता था, ठीक है, लेकिन कर लेता था। फिर मेरा मानना था सिंपल कि अगर कोई चीज हासिल करनी है और अगर आपको अंदर से पूरी तरीके से चाहत है कि भाई मेरे को एक अच्छी रैंक सिक्योर करनी है, तो दूसरों से अगर आप कॉम्पीट कर रहे हो और आपको आगे बढ़ना है तो आप बस उनसे ज्यादा मेहनत करने लग जाओ, उनसे ज्यादा मेहनत करने लग जाओ। और नाइन्थ क्लास का एक टाइम है जिस टाइम पर मैं सुबह के चार बजे उठता था, नहाता था और उसके बाद एक छोटी सी, मतलब बोल सकते हैं कि हनुमान, मतलब तुम लोग हंसना मत, और बहुत सारे लोग पढ़ते भी होंगे, हनुमान चालीसा में पढ़ता था। उसके बाद एक माला थी मेरे घर में, है ना, मेरे पापा लेकर के आए थे माला। उस माला में 108 रुद्राक्ष के, वो मतलब रुद्राक्ष के मोती एक तरह से बोल सकते हैं, 108। तो 108 बार मैं ओम भूर्भुवस्व तस्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् इस मंत्र का जाप करता था। मतलब ऐसा नहीं कि मैं आपको कोई वैसी बात बता रहा हूँ, मतलब एक था, मेरे पापा को था कि अगर ऐसा करते हो तो मतलब तुम ये करो तुम्हें थोड़ा सा और बेटर फील होगा। मुझे नहीं पता कि ये उसकी वजह से हुआ या किसकी वजह से हुआ, लेकिन सुबह उठना, ऐसा करना, कहीं ना कहीं उसने मेरे माइंड को ज्यादा फोकस करना सिखाया कि मैं ज्यादा फोकस करके पढ़ने लग गया। ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि इससे कोई ऐसी शक्तियां आ गई कि भैया मेरे अंदर एक ऐसी शक्तियां आ गई कि मैं बड़ा अच्छा पढ़ाई में हो गया, नहीं, मतलब मैं पढ़ाई में फोकस बढ़ गया मेरा। और एक बहुत सिंपल सी बात है, आपने बहुत जगहों पर सुना भी होगा कि सुबह उठने से, थोड़ी सी प्रेयर करने से आपकी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी होती है। प्लस अगर आप रनिंग वगैरह कर लो तो फिजिकल बहुत अच्छा होता है, ये आपके पूरे दिन को बहुत एक्टिव बनाता है। अभी क्या होता है, अभी तो मैं, मेरी आज की लाइफस्टाइल बड़ी खराब है। आज की लाइफस्टाइल है कि भैया आपकी क्लास है, कोई क्लास मुझे रिकॉर्ड करनी है, कुछ है, तो मैं सुबह सात बजे आठ बजे ऑफिस आ जा रहा हूं, ठीक है। और जिस दिन मुझे पता चला कि आज मुझे कुछ रिकॉर्डिंग नहीं करनी है, मुझे कोई क्लास नहीं करनी है, मैं अभी दस बजे तक सोता रहता हूँ, ठीक है। तो आज मतलब ठीक है, आज ऐसा है, मैं मानता हूं कि ये सही लाइफस्टाइल नहीं है, हमें एक रेगुलर बेसिस पर एक शेड्यूल फॉलो करना चाहिए, वो बहुत अच्छा होता है, ठीक है। लेकिन उस टाइम पर मैं ऐसा करता था तो उसने मुझे काफी हेल्प करी। आप चाहो तो कुछ और कर सकते हो या और ट्राई कर सकते हो, लेकिन हेल्प करता है, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट, बड़े मेहनत आपको आगे लेकर के जाने बड़ी हेल्प करते हैं। चलिए, तो AC bisect angle C also, AC angle C को बाइसेक्ट करता है। क्या करता है बेटा? बाइसेक्ट करता है। उसके बाद क्या होता है यहां पर, यहां तक क्लियर है। अब जो दूसरी बात बता रहा हूं बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान से समझना। हमें पहला पार्ट प्रूव हो गया कि angle C bisect also, ABCD is a rhombus, ABCD आपका रोम्बस होगा। अब ध्यान से समझना, इन, इन ट्रायंगल एडीसी, अगर मैं आपका ट्रायंगल एडीसी लेता हूं, ठीक है, सिंपल सा मैंने ट्रायंगल आपका एडीसी लिया, इन ट्रायंगल एडीसी देख पा रहे हो, ट्रायंगल एडीसी में अगर आप ध्यान से देखो, हमको पता है कि ये वाला एंगल इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है और ये वाला एंगल इसके बराबर है। नोट करना, हमें पता है इन ट्रायंगल एडीसी ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर है, ठीक है, क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं, है ना। एबीसीडी अगर पैरेललोग्राम है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम देख सकते हैं कि triangle DCA, triangle angle DCA, DCA बराबर एंगल बीएसी, एंगल बीएसी, क्योंकि रीजन है AB is parallel to CD, AB is parallel to CD and AC is a transversal, AC is a transversal, transversal. Then alternate interior angles are equal, alternate interior angles are equal, interior angles are equal. हाँ जी, नोट करना है, alternate interior angles are equal, ठीक है। तो इससे क्या पता चला, ये वाला एंगल इसके बराबर है। साथ ही साथ हमें गिवन है, हमें गिवन है कि एंगल जो आपका, आ, या इसको आप ऐसे देखो, डीसीए जो है ना, ये जो एंगल बीएसी है, बीएसी डीएसी के बराबर है, एंगल बीएसी आपका डीएसी के बराबर है, डीएसी के बराबर है। अब देखो इससे क्या पता चला, वन एंड टू से, वन एंड टू से पता चला कि एंगल डीसीए आपका एंगल डीएसी के बराबर, मींस ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर। नोट कर पा रहे हो, देख पा रहे हो, मतलब कि बेटा ये वाला एंगल जो है वो इस वाले एंगल के बराबर हो गया। और जब ये एंगल बराबर तो इनकी अपोजिट साइड सीडी इसके अपोजिट साइड एडी के बराबर होगी, ठीक है। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि सीडी जो होगा वो एडी के बराबर होगा, सीडी जो होगा वो आपका एडी के बराबर। अब आप खुद जानते हो कि एबीसीडी पैरेललोग्राम था, और अगर किसी पैरेललोग्राम की दो एडजेसेंट साइड बराबर है, मतलब कि अपोजिट तो बराबर होती है, अगर एडजेसेंट साइड बराबर हो जाए तो मतलब क्या हुआ, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, तो चारों साइड से बराबर। तो हम यहां से क्या लिख सकते हैं कि सिंस Pair of adjacent, adjacent sides are equal, hence all the four sides, all the four sides are equal. चारों के चारों साइड्स बराबर होंगी। Hence ABCD is a rhombus. ABCD is a rhombus. क्या होगा बेटा? ABCD आपका एक रोम्बस होगा। क्लियर है? बस, तो ये था हमारा। एक बार वापस से पूरा रिवाइज कर देता हूं, मैंने बोला था कि दोबारा करवा दूंगा, देख लो। सबसे पहले हमारे पास क्या था कि एक आपके सामने पैरेललोग्राम दिख रहा था और आपसे बोल रहा था कि सो that कि अगर एसी हमारे एंगल ए को बाइसेक्ट करता है तो ये एंगल सी को भी बाइसेक्ट करेगा और एबीसीडी रोम्बस है। तो हमने सबसे पहले देखा कि भैया हमें गिवन है कि एबीसीडी पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो उसको दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करता है। तो since ABCD is parallelogram and we know that the diagonals of parallelogram, the diagonals of parallelogram divides it in a two congruent triangles. क्या करते हैं उसको? दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। तो मतलब ABC triangle CDA triangle के कॉन्ग्रुएंट होगा। लिखते इसलिए कि ये वाला एंगल एक्चुअल में इसके बराबर, इसलिए ए बी सी और ये दोनों एंगल आपस में बराबर होते हैं, तो बी के साथ में डी आ रहा है, तो A B C C D A के कॉन्ग्रुएंट, दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर, ठीक है। तो सीपीसीटी से करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर। अब यहीं से देखना कि बीएसी बराबर डीसीए, एसीबी बराबर डीएसी, और हमें वन से पता है कि डीएसी बराबर बीएसी, डीएसी बराबर बीएसी। अब देखना डीएसी को मैं लिख सकता हूं आपका इधर से, है ना, डीएसी को मैं यहां से लिख सकता हूं एसीबी के बराबर, और बीएसी को मैं यहां से लिख सकता हूं डीसीए के बराबर, डीसीए के बराबर। तो इस तरीके से ये वाला एंगल इसके बराबर means AC bisect angle C also, AC आपके एंगल सी को भी बाइसेक्ट करेगा। तो ये पहला पार्ट कंप्लीट होता है। क्लियर है बेटा? ये आपका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है, हेंस प्रूव्ड। ये फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद सेकंड पार्ट में हमने क्या किया, ट्रायंगल एडीसी को पिक किया, जो कि ऊपर वाला ट्रायंगल है एडीसी। एडीसी ट्रायंगल में डीसीए बराबर बीएसी, ऐसा क्यों होगा ये? अच्छा सॉरी, एडीसी में इन जनरल पहले हम ऐसे देख रहे हैं कि ये दो एंगल्स तो बराबर होंगे because कि एबी पैरेलल टू सीडी है, एसी इसका ट्रांसवर्सल है, तो वो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होंगे, इसी वजह से ये दो एंगल्स तो बराबर होंगे। अच्छा, और ये हमको गिवन है, तो यहाँ से क्या बात पता चल रही है कि BAC DCA के बराबर और BAC DAC के बराबर। तो इसका मतलब ये हुआ कि DCA DAC के बराबर होगा, DCA DAC। और जब हमें यह पता चल गया कि ये एंगल इसके बराबर है तो अपोजिट साइड्स बराबर, तो ये दो साइड्स हमारी इक्वल, ऑब्वियस सी बात है, ये इसके बराबर ये इसके बराबर होती है तो चारों की चारों साइड से बराबर हो गई। पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड तो वैसे ही बराबर होती है, लेकिन एडजेसेंट के बराबर हो जाने से चारों की चारों साइड्स आपस में बराबर हो जाएँगी। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या बोल सकते हैं कि since a pair of adjacent sides of a parallelogram equal, hence all the four sides are equal. चारों की चारों साइड्स आपकी बराबर होंगी और एबीसीडी आपका एक रोम्बस होगा। एबीसीडी क्या होगा बच्चों? एबीसीडी आपका एक रोम्बस होगा, रोम्बस होगा। ठीक है, तो ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, इस वजह से दोबारा मैंने डिस्क्राइब कर दिया। चलो अगला सवाल है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि भाई एबीसीडी एक रेक्टेंगल है। क्या है बेटा? एबीसीडी एक आपका रेक्टेंगल, फिगर बना नहीं है तो एक फिगर हम बना लेते हैं। चलो जी, हाँ जी, एबीसीडी मान लो आपका एक रेक्टेंगल है, देख पा रहे हैं एबीसीडी। ठीक है बेटा, एबीसीडी क्या आपका एक रेक्टेंगल है, in which diagonal AC bisect angle A as well as angle C। तो जो AC है हमारा, मान लो इधर पे, हाँ जी हाँ जी, AC क्या कर रहा है, दोनों एंगल को A और C को बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल A और C दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब कि थोड़ा सा और बेटर, चलो ठीक है। तो एसी क्या कर रहा है बेटा, दो एंगल्स को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब कि ये वाला एंगल, हम्म, ये वाला एंगल इसके बराबर है, ठीक है, और ये वाला एंगल आपका इसके बराबर है, ठीक है, okay. So that ABCD is a square. क्या शो करना है, एबीसीडी आपका स्क्वायर होगा, पक्की बात है, एबीसीडी को स्क्वायर प्रूफ करना है। Then diagonal A BD bisect B as well as D, जो डायगोनल आपका बीडी होगा वो बी और डी को बाइसेक्ट करेगा। देखो सबसे पहले एबीसीडी एक रेक्टेंगल है, ये हमें गिवन है, गिवन है बेटा कि ABCD is a rectangle, is a rectangle.
और रेक्टेंगल की बात आपको पता है कि अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं, सभी इंटीरियर एंगल्स आपके 90-90 डिग्री के होते हैं। रेक्टेंगल और स्क्वायर में क्या अंतर होता है भैया? कि क्या अंतर होता है रेक्टेंगल और स्क्वायर में? क्या अंतर होता है? सिर्फ इतना अंतर होता है कि रेक्टेंगल और स्क्वायर में स्क्वायर की चारों साइड्स भी बराबर होती हैं, चारों साइड्स बराबर और इंटीरियर एंगल तो 90 डिग्री का होता ही है। तो बस इतना ही अंतर है। बस हम इतना शो कर दें कि ये जो रेक्टेंगल है इसकी एडजेसेंट साइड आपस में बराबर है। क्या है बेटा? इसकी एडजेसेंट साइड आपस में बराबर है, तो हम ये बोल सकते हैं कि ये आपका एक क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? स्क्वायर हो जाएगा। चलो तो सबसे पहले देखो भैया, हमें यह बात पता है कि ये वाला एंगल इसके बराबर है, सॉरी ये वाला एंगल इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है, ठीक है। तो अगर मैं यहां से ट्रायंगल लेता हूं, मान लो ए डी सी, ठीक है, ए डी सी, और यहां से लेता हूं मैं A B C, A D C और ए बी सी, ठीक है। आ जाओ, पहला प्रूफ देखते हैं, सॉल्यूशन देखो, सॉल्यूशन देखो। मैंने क्या लिया बेटा, यहां पर ट्रायंगल ए डी सी लिया एंड ट्रायंगल आपका ए बी सी लिया, ट्रायंगल आपका ए बी सी लिया। ध्यान से समझना। हम्म, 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 हम्म। ए डी सी लिया और ए बी सी लिया। इन दोनों ट्रायंगल में अगर आप देखो कि जो एंगल आपका डी ए सी है, डी ए सी वो आपके पास बी ए सी के बराबर है, बी ए सी के बराबर है, ये हमको गिवन है। क्लियर है? ये वाला एंगल इसके बराबर है, देखना डी ए सी बी ए सी के बराबर गिवन है। ओके जी। और जो एंगल हमारा, अ, ए सी डी है, ए सी डी है, वो एंगल ए सी बी के बराबर है, ए सी बी के बराबर है, ए सी डी ए सी बी के बराबर, ये भी हमको गिवन है। ठीक है, देख पा रहे हो, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, और ए सी बराबर ए सी दोनों में कॉमन साइड है, ए सी इक्वल टू ए सी दोनों में कॉमन साइड है। ये क्या है बेटा? कॉमन साइड है, ये आपकी कॉमन है। क्लियर है? अब बताना, ये वाला एंगल इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर, ये दोनों की कॉमन साइड। तो by A S A congruence rule, A S A congruence rule, A S A congruence rule हम क्या बोल सकते हैं, नोट करना, A S A angle side angle से, क्योंकि ये वाला एंगल, ये वाली साइड, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये वाली साइड, ये वाला एंगल बराबर है दो ट्रायंगल्स के। तो A S A congruence rule से क्या बोल सकते हैं कि ट्रायंगल एडीसी एबीसी के बराबर कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ट्रायंगल आपका ADC must be congruent to triangle आपका एबीसी, एबीसी। और जब दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट तो बाई सीपीसीटी लिख सकते हैं हम कि भैया एडी बराबर एबी होगा, एडी बराबर एबी होगा, एडी बराबर एबी होगा। अब देखना, since ABCD is a rectangle, ABCD is a rectangle, ABCD is rectangle, it is implies that since ABCD is rectangle, hence क्या होता है रेक्टेंगल की परिभाषा कि एबी बराबर सीडी होगा, एबी बराबर सीडी होगा और एडी बराबर बीसी होगा, एडी बराबर बीसी। रेक्टेंगल की डेफिनेशन से अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं। तो देखना एडी अगर एबी के बराबर है, एडी अगर एबी के बराबर है तो एडी बराबर एबी इंप्लाइज that AD बराबर एबी इंप्लाइज that कि एबी बराबर सीडी बराबर एडी बराबर आपका बीसी, चारों की चारों साइड्स बराबर है ना, क्योंकि जब ये दोनों बराबर हैं तो ये दोनों भी बराबर, सारे एक दूसरे के साथ आपस में बराबर, तो all the four sides are equal. Obviously कि जब ये रेक्टेंगल है तो इंटीरियर एंगल तो सबके 90 90 90 ही डिग्री के हैं, तो इट इज इंप्लाइज that कि ABCD is a square, ABCD is a square, ये आपका स्क्वायर होगा। मतलब जो हमने ये फिगर बनाया है एक्चुअल में ऐसा नहीं होना चाहिए, ये फिगर जो होना चाहिए वो कुछ कुछ ऐसा होना चाहिए, ठीक है। ये फिगर कुछ कुछ हमारा ऐसा होना चाहिए, मतलब इस टाइप का, ठीक है। मतलब हमने ये प्रूव कर दिया कि गिवन फिगर जो हमने बनाया था वो एक्चुअल में ये है, ठीक है, वो एक्चुअल में ये है, क्लियर है। जो रेक्टेंगल एबीसीडी है वो एक्चुअल में क्या है, एक स्क्वायर है, पक्की बात है। चलो बेटा, तो ये हमने पहला प्रूव किया हिस्सा कि ABCD is a square. Okay, now अब यहां पर क्या बोल रहा है, हमें ये तो पता चल गया कि भैया एबीसीडी एक स्क्वायर है। अब क्या प्रूव करना है कि diagonal BD bisect angle B as well as angle D. तो अब मैं एक काम कर रहा हूं कि जब इसको ये बना ही दिया हमने तो एक काम करते बी को डी से मिला देते हैं, है ना, बी को डी से मिला देते हैं, मिला दो, चलो हमने बी को डी से मिला दिया, कोई दिक्कत बोलो हाँ या ना? नहीं है। बी को डी से मिलाते हैं तो इस तरीके से हमें क्या बन जाता है, दो ट्रायंगल, एक ट्रायंगल आपका बन जाता है यहां पर एडीबी और एक ट्रायंगल आपका एडीबी और एक ट्रायंगल आपका सीडीबी। ठीक है, आ जाओ। नाउ पहला पार्ट प्रूव हो गया, square hence proved, hence proved, first part इसका प्रूव हो गया। सेकेंड पार्ट पर आते हैं, सेकेंड पार्ट पर नाउ ज्वाइन, ज्वाइन मान लो बीडी। अब आप चाहो तो इसी फिगर में ज्वाइन कर लो या दूसरे फिगर में ज्वाइन करो, आपकी मर्जी है। मैं अब आप कंफ्यूज मत हो, आप पेपर में दो फिगर तो बनाओगे नहीं, है ना, पेपर में तो एक ही फिगर आप बनाओगे। तो मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि मान लो आपने इसमें ही ज्वाइन किया है, है ना, क्योंकि पेपर में तो आपको एक ही फिगर बनाना है ना, पेपर में दो अलग-अलग फिगर तो ऐसे भी नहीं बनाओगे। तो आपने क्या किया, ज्वाइन कर लिया बीडी को, ज्वाइन कर दिया बीडी को, है ना, ज्वाइन बीडी। इसको थोड़ी देर के लिए अगर आप चाहो तो हटा दो, मान लो ये एक तरीके से है ही नहीं, मैंने आपको बताया कि ये ऐसा फिगर होना चाहिए था, बाकी अब आपने यही फिगर बनाया तो आप इसी में बीडी को ज्वाइन करो, ठीक है। Now join BD. अब यहां पर अगर मैं ट्रायंगल एडीबी लेता हूं, ट्रायंगल आपका, रुक जाना, हाँ, ट्रायंगल अगर मैं आपका एडीबी लेता हूं एंड एडीबी मतलब कि एडीबी, क्योंकि मुझे दिखाना क्या है कि ये वाला एंगल इसके बराबर और ये वाला एंगल इसके बराबर, ठीक है। तो एडीबी लिया और सीडीबी लिया एंड ट्रायंगल आपका सीडीबी लिया। अब देखना एडीबी और सीडीबी में क्या देख रहे हो, एडी बराबर सीडी, क्योंकि ऑलरेडी स्क्वायर तो प्रूफ कर ही चुके हो, है ना बेटा, ऑलरेडी स्क्वायर तो आप प्रूफ कर ही चुके हो। एडी बराबर आपका सीडी होगा, एडी बराबर आपका सीडी होगा, ओके। और क्या होगा, एडी बराबर सीडी होगा। दूसरा डीबी बराबर डीबी कॉमन है, डीबी बराबर डीबी आपका कॉमन है। और तीसरा एबी बराबर एबी बराबर सीबी होगा, एबी बराबर सीबी। मैं इसको अलग से लिख देता हूं, ठीक है, इसको अलग से लिख देता हूं, देखो अलग से लिख देता हूं। एडीबी और सीडीबी ट्रायंगल में, रुक जाना, हम्म, चलो एडीबी और सीडीबी ट्रायंगल में देखना कहां के ट्रायंगल ये एडीबी और सीडीबी। हम्म, एडी बराबर होगा आपके सीडी के, एडी बराबर होगा सीडी के, सिंस, ऐसे लिख दो ब्रैकेट में, since ABCD is a square, ABCD is a square, क्योंकि एबीसीडी क्या है बेटा आपका स्क्वायर है, ठीक है। एबी बराबर सीडी, अच्छा बीडी बराबर BD common side, BD बराबर बीडी आपकी कॉमन साइड हो गई, ये कॉमन साइड हो गई। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बेटा कि एबीडी, हाँ एबी बराबर सीबी, एबी बराबर आपका सीबी, फिर से लिख देता हूं, ABCD is a square, ABCD is a square, ABCD आपका स्क्वायर है तो चारों के चारों साइड्स बराबर, तो ये तो by S S S congruence rule, S S S congruence rule क्या लिख सकते हैं बेटा, S S S congruence rule से हम क्या लिख सकते हैं कि ट्रायंगल आपका ADB, ADB must be congruent to triangle आपका CDB, must be congruent to triangle आपका सीडीबी। ये बात समझ में आई? हमने एडी बराबर सीडी क्यों लिखा? क्योंकि एबीसीडी स्क्वायर है, चारों साइड से बराबर होती है तो ये भी बराबर होंगे। बीडी बराबर बीडी क्यों लिखा? क्योंकि कॉमन साइड है। एबी बराबर सीबी क्यों लिखा? क्योंकि एबीसीडी अगर स्क्वायर है तो सारी साइड्स बराबर ही होती है। तो इस तरीके से एसएसएस कॉन्ग्रुएंस रूल से एडीबी को सीडीबी के कॉन्ग्रुएंट लिखेंगे, लिख देंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि एंगल एडीबी बराबर एंगल सीडीबी और एंगल एबीडी बराबर एंगल सीबीडी, सीबीडी। देख पा रहे हो क्या प्रूफ कर दिया कि एडीबी बराबर सीडीबी और एबीडी बराबर सीबीडी। मतलब कि हमने ये प्रूफ कर दिया कि डीबी बाइसेक्ट हो रहा है और बीबी बाइसेक्ट हो रहा है। इट इज इंप्लाइज दैट कि BD bisect, bisect angle, angle B and D, B and D, BD हमारे एंगल बी और डी को दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है। ये बेटा बहुत, देखो मैं एक बात सिंपल सी बोलूँगा कि ये ना टॉपर लाइक क्वेश्चन है, है ना। आप में से बहुत सारे बच्चे ना इस क्वेश्चन को पेपर में छोड़ के आएँगे, उनको वो कहेंगे यार ये तो क्वेश्चन मेरे पास का है ही नहीं। बहुत कॉमन सी बात है। क्या होता है इस क्वेश्चन में, मतलब कि आपकी थिंकिंग और एनालिटिकल स्किल्स कितनी इंपॉर्टेंट है ये बात पता चल रही है, ठीक है।
आपको ऐसे सवालों में महारत हासिल करने के लिए एक दिन दो दिन में सिर्फ पढ़ करके लेक्चर को सुन करके हो जाएगा कोई जरूरी नहीं है। क्यों? सिंपल सी बात है, क्योंकि यहाँ पर इतनी सारी चीजें करनी पड़ रही हैं, इतना सारा लॉजिक लगाना पड़ रहा है, ट्रायंगल ये लिया वो लिया कॉन्ग्रुएंट दिखाया, ऐसे कैसे हो जाएगा भैया? It takes time, efforts and hard work. ये टाइम भी लेगा, ये आपके एफर्ट मांगेगा, हार्ड वर्क मांगेगा, ये चीजें आपको करना पड़ेगा। जब आप ऐसे क्वेश्चंस को दो से चार बार बीच बीच में, मान लो आज लगाया, फिर दो दिन बाद फिर लगा लिया, तीन चार दिन बाद फिर से एक बार देख लिया, पढ़ बस लिया, जब आप ऐसे करोगे तब जाकर के आप इसको सीख पाओगे, तब पेपर में करके आ पाओगे, वरना सिर्फ देख करके पेपर में करके आ जाओ पॉसिबल नहीं है मेरे दोस्त, ठीक है, ऐसे पॉसिबल नहीं है। जरूरी है कि आप करके लेकर के जाओ, ठीक है। चलिए आई बात समझ में बेटा, क्लियर है? कोई दिक्कत यहाँ से किसी भी तरीके की? पक्का डन, आगे चले। एनीवन, कोई और डाउट यहाँ पर? पक्की बात है, चलो बेटा। हाँ जी, अगला सवाल है हमारे सामने। ओके, ये क्वेश्चन देख, देख पा रहे हो सब लोग बढ़िया तरीके से? क्वेश्चन दिख रहा है सबको? आ जाइए। क्वेश्चन में लिखा है, एक बार दोबारा समझा दूँ क्या? चलो एक बार दोबारा बता देता हूँ, ठीक है ठीक है ठीक है। मुझे पता है काफी सारे बच्चों को इसमें डाउट है और जल्दी जल्दी पढ़ा करके मेरे को संतोष नहीं मिलेगा, मेरे को भी है कि तुम ढंग से समझो, अच्छे से समझो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो लिखा है यहाँ पर कि A B C D is a rectangle, A B C D एक आपका रेक्टेंगल है, in which A C bisect angle A as well as angle C. A C A को और सी को दोनों एंगल को बाइसेक्ट करता है। तो शो करिए कि ए बी सी डी एक स्क्वायर होगा, ये पूछा था, और diagonal B D bisect angle B as well as D. Diagonal B D, B और डी एंगल दोनों को बाइसेक्ट करेगा। क्या करेगा? बी को और डी को दोनों को बाइसेक्ट करेगा। सब कुछ छोड़ो, एकदम दिमाग से एकदम लाइट हो जाओ, एकदम शांत, बिल्कुल शांत। अब जो बोल रहा हूँ सिर्फ उसको सुनना, ठीक है? जो बोल रहा हूँ सिर्फ उसको सुनना। क्या है? स्क्वायर बोलना है कि स्क्वायर प्रूव करो इसको। क्या करना है? रेक्टेंगल ऑलरेडी है, स्क्वायर बोलना है, मतलब हमें चारों साइड्स को बराबर दिखाना है। पक्की बात है। चारों साइड्स को बराबर कैसे दिखा सकते हैं? ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, बस हम इतना दिखा दें कि ये दोनों आपस में बराबर है।
अभी नहीं दिख रही, लेकिन हम दिखा दें कि ये आपस में बराबर होगी तो ऑटोमेटिकली ये दोनों आपस में बराबर तो चारों बराबर हो जाएंगे। इसके लिए हमने एक ट्रायंगल आपका ए, ए डी सी लिया, क्या लिया, ए डी सी, और दूसरा ए बी सी लिया। अब देखो इसमें जब ये वाला एंगल इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर, ये कॉमन साइड, तो दोनों ट्रायंगल हमारे congruent by A S A congruence rule. A S A कब लगाते हैं? जब दो एंगल और उनको जोड़ने वाली साइड दूसरे ट्रायंगल के दो एंगल्स और उनको जोड़ने वाली साइड के बराबर होती है, तब लगाते हैं A S A congruence rule. ठीक है, तो उस तरीके से ये आपके कॉन्ग्रुएंट, और जैसे ही कॉन्ग्रुएंट तो हम क्या बोल सकते हैं बेटा कि triangle ADC congruent to ABC implies that by CPCT corresponding part of congruent triangle से एडी बराबर एबी, एडी बराबर एबी, और जहां एडी बराबर एबी, और आपको पता है कि एबीसीडी के बराबर था, एडीबीसी के बराबर था, तो चारों अब आपस में बराबर, तो मतलब क्या हुआ, एबीसीडी आपका स्क्वायर होगा। दूसरी बार थोड़ा सा बेटर समझ में आया है ना, जब भी हम दूसरी बार मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं तो और बेटर समझ पाते हो ना, है ना। इसी तरीके से जब एक बार तुम्हें समझ में ना आए तो उसको दोबारा प्ले करके सुन लिया करो। बोला तो वही है जो मैंने पहले बोला था, अलग नहीं बोला, बस क्या हुआ कि इस बार तुमने दोबारा सुना। ये करने का तरीका है कि आप और बेटर चीजें सीख पाओ। चलिए स्क्वायर हो गया। स्क्वायर का मतलब कि चारों साइड्स आपस में बराबर। हमने अब क्या लिया, बीडी को ज्वाइन किया और एडीबी और सीडीबी ट्रायंगल को लिया। कौन कौन सा, एडीबी और सीडीबी। नोट करना, एडीबी और सीडीबी। देखो इसमें ये तो कुछ नहीं है, इसको हटा दो। हम्म, देखो एडी बराबर सीडी, क्योंकि एबीसीडी स्क्वायर है तो उसकी साइड्स बराबर होती हैं। बीडी बराबर बीडी कॉमन साइड है, एबी बराबर सीबी, ये हमारे स्क्वायर की साइड्स है। तो एसएसएस कॉन्ग्रुएंस रूल तो ये दोनों हमारे कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। जैसे ही कॉन्ग्रुएंट तो हमें पता है कि भैया एंगल एडीबी सीडीबी के बराबर, एंगल एबीडी सीबीडी के बराबर, तो मतलब हमने प्रूफ कर दिया कि डी एंगल भी बाइसेक्ट हो रहा है, बी भी बाइसेक्ट हो रहा है, मतलब BD bisect angle B and D. बस सेकंड रिजल्ट प्रूव्ड, बस इतना ही करना था। तो जल्दी जल्दी कई बार क्या होता है ना कि हम इतना हौस-पौस में हो जाते हैं, नहीं ध्यान देते। थोड़ा सा सांस अंदर लो, बाहर फेंको, मन को करो शांत, बातचीत करो बंद, केवल सुनो। चलिए अगला सवाल आप सभी के सामने, क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए देखते हैं, बहुत ध्यान से समझना, बिल्कुल इत्मीनान से, कोई जल्दबाजी नहीं, कोई किसी भी किस्म की कुछ हौस-पौस नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल ध्यान से, ठीक है।
इन अ पैरेललोग्राम, पहली बात है ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जिसमें two points P and Q are taken on a diagonal B D, है ना। दो पॉइंट है, एक पॉइंट पी है और एक पॉइंट आपका क्यू है जो कि डायगोनल बी डी में लिया है, सच that DP बराबर बी क्यू, डीपी बराबर आपका बी क्यू है, ये हमको गिवन है, ठीक है। हमें प्रूव करना है यानी कि सो that ये चार या पाँच बातें, सॉरी क्या बात है, पाँच बातें प्रूव करनी है कि ट्राइंगल एपीडी कॉन्ग्रुएंट होगा सीक्यूबी के, एपी बराबर सीक्यू होगा, एक्यूबी सीपीडी के कॉन्ग्रुएंट होगा, एक्यू बराबर सीपी होगा, एपीसीक्यू पैरेललोग्राम है। ये सारी बातें आपको प्रूव करनी है। क्लियर है? देखो भैया ध्यान से समझना, ठीक है। हम सिर्फ दो काम करेंगे, इसको प्रूव करेंगे और इसको प्रूव करेंगे, बाकी के तीन रिजल्ट मुफ्त में मिलेंगे, एकदम फ्री गिफ्ट में। लो भाई, है ना। दो बातें, किसको, इनको कॉन्ग्रुएंट और इनको कॉन्ग्रुएंट, बस इतना ही करना और कुछ नहीं करना, बाकी तो सब ऐसी मुफ्त में आने वाला है, फ्री फोकट में, खाली हाथे। चलो आ जाओ। तो भाई देखो ध्यान से, सबसे पहले हमको गिवन है यहां पर, वो लिख दो यहां पर, गिवन है ABCD is a parallelogram, ABCD is a parallelogram, hmm, ABCD आपका क्या है बेटा, पैरेललोग्राम है, एंड, uh, डीपी बराबर बीक्यू है ना, डीपी बराबर आपका बीक्यू है। चलो इतनी बातें हमें पता है। सबसे पहले वन, हमने ट्रायंगल लिया आपका एपीडी, एपीडी एंड दूसरा ट्रायंगल सीक्यूबी, सीक्यूबी। जब ऐसे बोल देना ये प्रूफ करना है तो ट्रायंगल ना चुनना कोई दिक्कत नहीं, ट्रायंगल बोल दिया बस दिखाना है कॉन्ग्रुएंट। देखो एपीडी कौन सा ट्रायंगल है यहां पर देखना, एपीडी ये वाला ट्रायंगल, एपीडी ये वाला ट्रायंगल है, ओके। और सीक्यूबी ट्रायंगल कौन सा, सीक्यूबी ये वाला ट्रायंगल है, देख पा रहे हो दोनों। हम्म, अब ध्यान से समझना, सबसे पहली बात तो एपी बराबर, सॉरी, अ, हमें पता है कि एडी बराबर बीसी, एडी बराबर सीबी होगा, एडी बराबर आपका सीबी होगा। क्यों? ABCD is a parallelogram, ABCD is a parallelogram, parallelogram.
एबीसीडी पैरेललोग्राम है, तो एडी बराबर आपका सीबी होगा। ओके, पक्की बात है, एडी बराबर सीबी, ये वाली साइड्स आपकी आपस में बराबर। अब देखना ये वाला एंगल इसके बराबर होगा, है ना, लिख दूँगा यहाँ पर कि सिंस, आगे देखना, since, uh, AD parallel to BC, AD parallel to BC, AD आपका बीसी के पैरेलल है, एडी आपका बीसी के पैरेलल है। और यहाँ पर अगर मैं बीडी को ट्रांसवर्सल बोलूं, एडी आपका बीसी के पैरेलल और BD is a transversal, BD is a transversal, transversal, ये आपका ट्रांसवर्सल है। तो ध्यान समझना, AD parallel to BC, BD is a transversal, तो एंगल आपका कौन सा बना, एडीपी जो बना, एंगल जो आपका एडीपी जो बना वो आपके एंगल सीबीक्यू के बराबर होगा, सीबीक्यू के alternate interior angles, alternate interior angles, clear है बेटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं। अब देखना ये वाली साइड इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर और ये वाली साइड इसके बराबर ऑलरेडी गिवन है, यानी कि डीपी बराबर बीक्यू, डीपी बराबर बीक्यू हमें ऑलरेडी गिवन है। क्लियर है, डीपी बराबर हमको बीक्यू ऑलरेडी गिवन है। तो क्या बना, बाई, देखना ये साइड और ये साइड एक एंगल, दो साइड्स के बीच में आने वाला एंगल एक ट्रायंगल के दूसरे ट्रायंगल के दो साइड्स के बीच में आने वाले एंगल के बराबर है। इस वजह से by S A S congruence, by S A S congruence rule हम क्या बोल सकते हैं, S A S congruence rule से हम क्या बोल सकते हैं कि ट्रायंगल आपका एपीडी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, एपीडी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा सीक्यूबी के, सीक्यूबी के। आई बात समझ में कि नहीं आई? पहला रिजल्ट प्रूव हुआ कि एपीडी सीक्यूबी के कॉन्ग्रुएंट क्यों हुआ, एसएएस कॉन्ग्रुएंस रूल से। क्लियर है? तो पहला रिजल्ट प्रूव हुआ, हेंस प्रूव्ड।
अब देखना दूसरा result, second result, second result कैसे प्रूव करेंगे। सबसे पहली बात हम ऐसे बोलेंगे फ्रॉम वन, फ्रॉम वन एपीडी आपका कॉन्ग्रुएंट है सीक्यूबी के, एपीडी सीक्यूबी के कॉन्ग्रुएंट है, तो लिख सकते हैं बाई सीपीसीटी क्या हो जाएगा, एपी बराबर सीक्यू, एपी बराबर सीक्यू। सेकेंड रिजल्ट यही था ना, एपी बराबर सीक्यू, ये भी प्रूव हो गया। सेकेंड रिजल्ट प्रूव हो गया एपी बराबर सीक्यू होगा। सेकेंड रिजल्ट प्रूव हो एपी बराबर सीक्यू। अब आते हैं तीसरे पर, थर्ड रिजल्ट में, थर्ड रिजल्ट पर आते हैं। ए क्यू बी सीपीडी को लिखो, ट्रायंगल ए क्यू बी है, ए क्यू बी है एंड ट्रायंगल आपका सीपीडी है, सीपीडी है। चलो अब इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट दिखाना है। देखना बेटा, ए पी सॉरी क्या है हमारे पास, ए, ए क्यू बी, ये वाला ए क्यू बी, ये वाला ट्रायंगल, और दूसरा हमारे पास है सीपीडी, सीपीडी। चलो अब देखना, ऑब्वियस सी बात है, ए बी बराबर तो सी डी होगा ही होगा, ए बी बराबर आपका सी डी होगा, because A B C D is a parallelogram, A B C D is a parallelogram, है ना, और पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं। ओके, जैसे हमने यहां पर प्रूव किया था ए बी पैरेलल टू बेटा सी डी है, since, since A B parallel to C D है, नोट करना A B parallel to C D है और बी डी यहां पर ट्रांसवर्सल है, बी डी यहां पर ट्रांसवर्सल है, B D is a transversal, transversal. तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि एंगल ये वाला इस वाले एंगल के बराबर होगा, मतलब angle A B Q, angle A B Q equal to A B Q equal to C D P के। और क्यों? क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, alternate interior, interior angles are equal, alternate interior angles आपके बराबर होते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके साथ ही साथ आपको यह भी बात पता है बेटा कि इसमें भी ये तो बराबर ही है, मतलब कि बी क्यू बराबर पी डी, क्यू बी बराबर में आपका पी डी, तो अगेन साइड एंगल साइड, ठीक है बेटा, साइड एंगल साइड से लिख सकते हैं यहां पर by S A S congruence rule से, S A S congruence rule से क्या लिखा जा सकता है? S A S congruence rule से हम ये लिख सकते हैं कि ट्रायंगल ए क्यू बी आपका कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रायंगल आपके सीपीडी के। ए क्यू बी आपका कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रायंगल सीपीडी के। बोलो हाँ या ना? ठीक है, पक्की बात है। ए क्यू बी, ए क्यू बी आपका कॉन्ग्रुएंट होगा सीपीडी से, पक्की बात है, डन है। ए क्यू बी आपका कॉन्ग्रुएंट होगा सीपीडी से, और बाई ये हमने तीसरा रिजल्ट प्रूव कर दिया, ठीक है, थर्ड रिजल्ट प्रूव हो गया, ठीक है। अब चौथे पर आते हैं, फोर्थ रिजल्ट कैसे प्रूव करेंगे। देखो चौथा रिजल्ट क्या है, फोर्थ रिजल्ट के लिए फ्रॉम थ्री हमें पता है, फ्रॉम थ्री हमें पता है कि ए क्यू बी सीपीडी के कॉन्ग्रुएंट है, ए क्यू बी कॉन्ग्रुएंट है आपका सीपीडी के। अब ये कॉन्ग्रुएंट है तो उसका मतलब क्या हुआ, ए क्यू बी सीपीडी के कॉन्ग्रुएंट है, मतलब कि ए क्यू बराबर सीपी होगा, ए क्यू बराबर सीपी होगा, ए क्यू बराबर सीपी होगा। अब यहां पर क्या था बेटा, ए पी बराबर सी क्यू, एक सेकेंड, सॉरी उल्टा लिख दी, ए क्यू बराबर सी पी लिखना है, उल्टा यहां पर ए पी बराबर सी क्यू था, यहां पर ए क्यू बराबर सी पी। अच्छा अब देखना ये लिखा है हमारा, हाँ जी ठीक है ठीक है ठीक है, ए क्यू बराबर आपका सी पी और ये हमारा ये, अब समझना ये हमारा चौथा हो गया बाई सीपीसीटी ए क्यू बराबर आपका सीपी। नाउ पांचवें के लिए from second and fourth AP बराबर C Q and A Q बराबर CP, from second and fourth since in quadrilateral APCQ, in quadrilateral APCQ opposite sides, opposite sides are equal, opposite sides are equal. हमें पता है कि भैया एपीसीक्यू के बराबर है, AQCP के बराबर है, तो अपोजिट साइड्स आपकी है ना, अपोजिट साइड्स बराबर है, एपीसीक्यू के बराबर है और AQCP के बराबर है, opposite sides are equal, hence Hence APCQ is a parallelogram, is a parallelogram. क्या होगा बेटा, ये आपका एक पैरेललोग्राम होगा। क्लियर है? Hence APCQ is a parallelogram. क्यों? क्योंकि भैया अगर किसी क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड्स बराबर हो जाती हैं तो वो क्वाड्रिलेटरल कुछ और नहीं पैरेललोग्राम होता है। तो एपीसीक्यू पैरेललोग्राम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ठीक है, तो यहां पर सेकंड और फोर्थ रिजल्ट से समझे ना, सेकंड से और फोर्थ से हमें क्या पता चल गया कि भैया एपीसीक्यू कोई और ऐसा वैसा नत्थु गहरा कोई हमारा नहीं है, ये एक पैरेललोग्राम है। क्यों? क्योंकि इसके अपोजिट साइड्स आपकी बराबर है, अपोजिट साइड्स इसकी बराबर है, इसलिए आपका ये एक पैरेललोग्राम है। क्या है बेटा? पैरेललोग्राम है। बोलो भैया क्लियर है या नहीं है, जल्दी से एक बार बताओ फटाफट से। <clears throat> एपीसीक्यू आपका पैरेललोग्राम होगा, डन है, ओके, पक्की बात, ओके रिपोर्ट, कोई दिक्कत? चलो आगे बात करते हैं। तो ये हमारा पैरेललोग्राम हमने यहां से इसको प्रूव कर दिया। क्लियर, कोई डाउट नहीं है ना? चलो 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 <clears throat> अब ये सवाल आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन। आज ना मुझे माफ करना बेटा, मिड पॉइंट थ्योरम आज हो नहीं पाएगी क्योंकि इन सवालों को करने में लग रहा है बहुत सारा समय, ठीक है, काफी टाइम ले रहा है और इस वजह से आज आपकी मिड पॉइंट थ्योरम नहीं हो पाएगी। मिड पॉइंट थ्योरम हम अगली क्लास में करेंगे, ठीक है, लेकिन ये कंप्लीट कर लेते हैं। चलो अगला हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पर, ये लास्ट क्वेश्चन होगा, इसके बाद ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में करना, नहीं तो अगली क्लास में आकर के अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि आपकी नेक्स्ट क्लास जो हो वो मेरी लाइव हो, तो लाइव में आकर के अपन डिस्कस करेंगे और तुम्हें जो भी दिक्कत परेशानी समस्या होगी उसके लिए तुम्हारा दोस्त, बड़े भाई, सर जो कहो तुम्हारे लिए अवेलेबल होंगे। चलो जी आ जाओ, तो फटाफट से ये वाला क्वेश्चन और कर लेते हैं, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। यहां पर लिखा है बेटा कि ABCD is a parallelogram. Given बातें पहले लिख लो कि ABCD is a parallelogram, is a parallelogram. Clear है? एबीसीडी पैरेललोग्राम है, मतलब कि एबी बराबर सीडी, बीसी बराबर आपका एडी, ठीक है।
AP and CQ are perpendicular from vertices A and C, ठीक है, ए से वर्टिसेस परपेंडिकुलर है और ये परपेंडिकुलर, ठीक है, तो यहां से लिख सकते हैं एपी परपेंडिकुलर है आपके बीडी पर, साथ ही साथ सीक्यू परपेंडिकुलर है बीडी पर, सीक्यू भी आपका परपेंडिकुलर है बीडी पर, ठीक है। इस पर साइन इतनी ज्यादा आती है ना, मुझे ऐसे करके देखना पड़ता है, दिखता नहीं है। चलो, एपी परपेंडिकुलर टू बीडी है, सीक्यू भी परपेंडिकुलर आपका बीडी है। चलिए, हमें और लिखा क्या है, AC on diagonal BD, so that, अब प्रूफ हमें ये दो चीजें करनी है ना। सबसे पहले ट्राइंगल आपके पास एपीबी है एंड ट्राइंगल आपके पास सीक्यूडी है, सीक्यूडी है। इन दोनों ट्राइंगल्स को देखो, अगर मैं एपीबी ट्राइंगल में देखूं तो एंगल एपीबी आपका, एपीबी आपका बराबर है एंगल सीक्यूडी के, दोनों ही 90 90 डिग्री के हैं, दोनों 90 90 डिग्री के हैं। क्लियर है? ओके। हम्म, अब एक बात बताना कि मेरे दोस्त, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर होगा कि नहीं होगा? सिंस, नोट करना, since AD parallel to BC, AD parallel to BC and BD is a transversal and BD is a transversal, transversal, ठीक है, ये ट्रांसवर्सल है तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर होगा। क्लियर है? आहा आहा आहा, उल्टा लिख दिया ना, गलत लिख दिया, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, इसको ये मत लिखो, यहां पर ये देखो कि ए बी सी डी के पैरेलल है, ऐसे लिख दो, A B parallel to C D है, है ना, ये इसके पैरेलल है, तब अगर बी डी डायगोनल है, सॉरी ट्रांसवर्सल है, तो ये वाला जेड बन रहा है, ऐसे जेड बन रहा है ना, ऐसे ये वाला एंगल इसके बराबर होगा, तो मतलब कि B D is a transversal, कोई दिक्कत नहीं है। तो एंगल आपका ए बी पी, एंगल आपका ए बी पी आपका सी डी क्यू के बराबर होगा, एंगल सी डी क्यू के बराबर होगा, alternate interior angle, alternate interior angles, ठीक है बेटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है, एबीपी सी डी क्यू के आपका बराबर होगा, एबीपी आपका सी डी क्यू के बराबर होगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ओके। अब यहां तक ये चीजें निकल कर के आ गई, अब क्या बचा, बहुत बेसिक सी चीज बची, वो ये हो गया कि ए बी बराबर सी डी तुम्हें साइड पता है, ठीक है, एंड ए बी बराबर C D, opposite sides of parallelogram, opposite sides of parallelogram, अब एक बात बताना, तुमने पढ़ा है ना कि अगर किसी ट्राइंगल के दो, दो ट्राइंगल्स के दो करस्पॉन्डिंग एंगल्स और एक साइड बराबर है, तो मतलब कि एक तरीके से ये बना बाई एंगल एंगल साइड, है ना, दो एंगल्स बराबर तो तीसरा एंगल अपने आप बराबर हो जाता है। तो मतलब ये बात बनी कि एक तरीके से दो एंगल और एक साइड दोनों ट्राइंगल्स की बराबर है by A A S congruence rule, A A S congruence rule, है ना, by A A S congruence rule आपका ट्राइंगल एपीबी, एपीबी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्राइंगल सीक्यूडी के, ट्राइंगल सीक्यूडी के कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। एपीबी आपका must be congruent to triangle CQD, triangle CQD के क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, पक्की बात है, है ना। और जब ये ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट तो मतलब क्या हुआ, एपी बराबर सीक्यू। तो सेकंड रिजल्ट से फ्रॉम वन अगर हम लिखें, फ्रॉम वन एपी ट्राइंगल आपका एपीबी आपका कॉन्ग्रुएंट है ट्राइंगल सीक्यूडी के, तो लिख सकते हैं by CPCT corresponding part of congruence triangle से एपी जो होगा वो आपका सीक्यू के बराबर होगा। तो ये पहला रिजल्ट प्रूव हो गया हमारा, हेंस प्रूव्ड, ठीक है बेटा। और ये आपका सेकंड रिजल्ट भी प्रूव हो गया, second result also proved, hence proved. Clear है, चारों के चारों रिजल्ट क्लियर प्रूव एकदम। चलो ये बेसिकली हमारा इसका था। आई बात समझ में, आपका एपी बराबर सीक्यू, सीपीसीटी से आ गया और ये हमने कॉन्ग्रुएंटी प्रूव कर दिया। चलो तो इस तरीके से वाला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। और अब क्लास चूँकि बहुत बड़ी हो गई है ऑलरेडी, तो अब ये अगला क्वेश्चन ये अपन इन दी नेक्स्ट क्लास करेंगे, इन दी नेक्स्ट क्लास करेंगे। आपके लिए होमवर्क जो आज की क्लास में है ये देखो, हम्म, एक ये वाला क्वेश्चन मैं आज आपको समझा देता हूं, है ना। ये वाला क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाएगा तो इसको मैं नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा। ये वाला क्वेश्चन एक करके चले जाओ, बस छोटा सा प्यारी सी रिक्वेस्ट है, ठीक है, एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी मुन्नी सी रिक्वेस्ट है तुमसे, ये वाला क्वेश्चन और करके चलो, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके बिना ना अगली क्लास पढ़ने में मजा नहीं आएगा, ठीक है, इसके बिना नेक्स्ट क्लास पढ़ने में मजा नहीं आएगा, इस वजह से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ये लास्ट क्वेश्चन और पढ़ करके चले जाओ, ठीक है। लाल पीले हरे नीले गुलाबी बच्चों आओ देखो, बहुत सिंपल जल्दी से बताऊंगा कि prove that in a quadrilateral, अगर आपके पास कोई क्वाड्रिलेटरल है, क्या है बेटा, कोई क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी है और हमें गिवन है a pair of opposite sides, opposite sides का गिवन है, prove that if in a quadrilateral pair of opposite sides are a pair of opposite sides, uh, quadrilateral pair of opposite sides आर लिख देता हूं, are equal and parallel, are, अच्छा यहां पर आर लिखा होना चाहिए था, opposite sides are A R E are parallel and equal, then it is a parallelogram. सही है, बस यहां पर एक्चुअल में एंड के बदले आर लिख गया था, तो इसको ठीक कर लो, ये आपका आर है, A R E, are parallel and equal, मतलब हमें गिवन है कि ए बी आपका पैरेलल टू सी डी है और ए बी आपका बराबर है सी डी के। चलो हमें ये गिवन है और हमें प्रूव करना है, हमें यहां पर प्रूव करना है कि A B C D is a parallelogram, A B C D is a parallelogram, A B C D क्या होगा बेटा आपका पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। इसके बिना देखो प्रूव नहीं हो पाएगा। पहले आपको एक बात बताऊं, अभी एनसीईआरटी का सिलेबस रिड्यूस किया गया, उस चक्कर में हुआ ऐसा कि इस टॉपिक को, ये जो टॉपिक तुम्हें दिख रहा है, इसको रिमूव कर दिया, और जबकि मिड पॉइंट थ्योरम में इसका इस्तेमाल हो रहा है और ये थी थ्योरम, तो थ्योरम ही गायब कर दिया, तो भैया हम क्या कर सकते हैं, आ जाओ। तो भैया A B parallel to C D और ए बी बराबर सी डी है, हमें प्रूव करना है कि ए बी सी डी आपका पैरेललोग्राम होगा। तो बहुत सिंपल सी बात है, अगर मैंने यहां पर इसको डायगोनल ज्वाइन कर दिया, ठीक है, हमने एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन क्या किया, हमने कंस्ट्रक्शन क्या किया, ज्वाइन एसी, एसी को ज्वाइन किया। अब देखना, हमें पता है कि अगर किसी क्वाड्रिलेटरल के, मतलब ऐसे समझना, ABC, ABC and ABC and CDA, CDA, इन दो ट्रायंगल्स की अगर मैं बात करूं तो पहली बात एबी आपका पैरेलल टू सीडी है, एबी आपका पैरेलल टू सीडी है और एसी ट्रांसवर्सल है, AC is a transversal, transversal note करता हूं। एबीसी और सीडीए में, सीडीए में AB parallel to CDA और एसी हमारी ट्रांसवर्सल है, क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं, नोट करिएगा कि एंगल जो आपका बीएसी होगा, एंगल जो आपका बीएसी होगा वो आपके, अ, डीसीए के बराबर होगा, डीसीए के बराबर होगा। क्लियर है, पक्की बात है।
ठीक है बच्चों, हम्म, ए बी पैरेलल टू अगर आपका सी डी है तो ए बी बराबर सी डी है। हमें एक साइड का पेयर आपका पैरेलल दे दिया तो बी ए सी एंगल जो होगा वो इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, okay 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 okay. हम्म, अब देखना ये वाली साइड इसके बराबर, मतलब कि ए बी बराबर, ए बी बराबर आपका सी डी और ए सी बराबर ए सी दोनों में कॉमन, ए सी बराबर सी ए दोनों में कॉमन है ना, ये तो आपकी कॉमन है। तो क्या बना, हम्म, क्या बना, साइड एंगल साइड और साइड एंगल साइड, तो लिख सकते हैं by S A S congruence rule, S A S congruence rule से, S A S congruence rule से ट्रायंगल आपका ए बी सी जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल आपके सी डी ए के। ठीक है, ए बी सी आपका सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट। अब जब A B C C D A के कॉन्ग्रुएंट तो by C P C T angle आपका बी जो होगा वो must be equal to angle D, और जब अपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं, ठीक है, सिंस अपोजिट एंगल्स बराबर हैं, बी बराबर आपका डी हो गया, क्लियर है, और ये भी हो गया, मतलब ये बराबर, और साथ ही साथ आप ए बी तो बोल सकते हो, अगर आप ऐसे नहीं भी लिखना तो आप लिख सकते हो ए बी बराबर सी डी हो गया, तो यहाँ से लिख सकते हो कि जो हमारा बी सी होगा वो डी ए के बराबर होगा, है ना। बाई सी पी सी टी हम लिख सकते हैं, बाई सी पी सी टी हम लिख सकते हैं कि बी सी बराबर डी ए। तो चारों साइड्स अपोजिट साइड्स बराबर हो गई, ये तो बराबर गिवन था, ये भी बराबर हो गई, तो हम क्या बोल सकते हैं कि since in quadrilateral ABCD, in quadrilateral ABCD opposite sides are equal, opposite sides are equal, opposite sides आपकी बराबर है, हेंस, हेंस इसका मतलब क्या हो गया, ABCD is a parallelogram, ABCD is a parallelogram, ये आपका एक पैरेललोग्राम होगा। क्लियर है, hence ABCD is a parallelogram. तो ये हमने यहाँ पर कंप्लीट किया और इसलिए ये सवाल है, बाकी ये वाला नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगा। और आज की क्लास का तुम्हारे पास होमवर्क जो है वो ये है कि एनसीईआरटी, जो आपकी एक्सरसाइज, ठीक है, 8.1 है, उसको कंप्लीट लगाओ। एक क्वेश्चन पर छोड़ देना जो अभी मैंने छुड़वाया है, एक क्वेश्चन छोड़ करके बाकी पूरा करना। तो एनसीईआरटी एक्सरसाइज 8.1 कंप्लीट करना है, प्लस इसके जो एग्जाम्पल्स हैं, है ना, एग्जाम्पल्स मत छोड़ना, एग्जाम्पल्स भी आ जाते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल्स भी करना। और एक्सरसाइज तो मैंने करवाई दी है, सिर्फ एक क्वेश्चन बच रहा है, तो उस क्वेश्चन को भले ही छोड़ के बाकी सारे क्वेश्चन खुद से ट्राई एक बार जरूर करना। चलिए मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care to all of you, thank you so much to everyone.